हाई फ्रेंड्स कैसे हो आप सब मेरे यूटूब चैनल में एक बार फिर से स्वागत आपका एक नहीं वीडियो के साथ तो आज हम बनाने जा रहे हैं चोले की फली और आलो की बहुत ही स्वाधिश्ट और मज़ेदार सब्जी ग्यार पिर इसके लिए लग के नहीं कर्की इसके लिए ने समान लिए हैं तो म आपको बचा देती हूए है कि अधिक करके ग्यां तो जे देखे सबसे पहले बैं लगबक आदा की अलो आलो लिए है जिनको उपर से चीलके और कट कर लिया है और बिल्कुल अच्छे से दोकर साफ कर लिया है और इसके साथ ही हमने जो ये चोले की फली ली है कच्छी चोले की फली इसको हमने कट कर लिया है और दोकर बिल्कुल अच्छे से साफ कर लिया है इसके लिए मैंने दो छोटे प्याज जिनको बारी कट कर ल एक चोटी चमस लाल मीर्स पाउडर आदी चोटी चमस हल्दी पाउडर नमक लेंगे अपने स्वाद के अनुसार एक चोटी चमस धन्या पाउडर यह हमने सरसो का ओल लिया है तो चलिए सब जिम्नाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमने कड़ाई लिया कड़ाई हमारी गरम हो चुकिए गैस का फ्लेमोन कर दिया इसके उपर हमने लगवग एक बड़ा चमस तरसो का ओल डाल दिया है oil को गरम होने देते हैं, walाइ गरम होनों, के बाद इसके अंदर राधा डाल ढाल पीडाल को जिरा सकते हो, राधा बिल्कुल अच्छी पग तो इसके बाद हम दालेंगे टमाटर को भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे अब हम डाल देंगे इसके अंदर चोले की फिली और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे अब इसके अंदर डाल देंगे नमक अपने स्वाद के अनुसार और इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लालमीच पाउडर के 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 आलो को हमने मिला दिया अच्छे से अब हम इसके ओपर डखान लगाते हैं लगबग 5 मिनिट तक मीडियम फ्लेम पर पकने देते हैं तो यह देखिए 5 मिनिट बाद हम देखते हैं कि हमारी जो सब्जी है वह बिल्कुल रैडी हो चुकी है आप देख सकते हो देखने में बहु को कैसी दगी तो चलिए अब मैं इसको अलग बरतर में निकाल कर सर्व करती हूं यह मैंने इसको अलग बरतर में निकाल दिया है तो देखिए बहुत ही स्वाधिश्ट और मज़ेदार सब जीवन कर रैडी हुई है उमीद करते हूं मेरी आज की रेसिपी आपको जूरूर पसंद आएगी अगर यह मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कमेट शेयर करना बिलकूर ना भूले मिलते हैं अगली वीडियो में एक बार फिर से तब तक के लिए बाई बाई